नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है इकतीस जनवरी मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पीएम मोदी ने दान पात्र में डाला बंद लिफाफा, छह माह बाद खुलेगा। विधानसभा के बजट सत्र में गूंजा साइबर क्राइम का मामला। राष्ट्रपति ने कहा, देश में बिना डरे फैसले लेने वाली सरकार, पिछले साल के मुकाबले इस बार ज्यादा होंगे सावे। और बारिश ओलावृष्टि के बाद जयपुर में दिख रहा कश्मीर सा नजारा। और अब खबरें विस्तार से। भगवान देव नारायण के 1111वें जन्मोत्सव में मालासेरी डूंगरी आए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दर्शन के बाद बंद लिफाफा दान पात्र में डाला था। बंद लिफाफे में क्या लिखा था, इसका खुलासा छह माह बाद होगा, जब भादवी छठ पर दान पात्र को खोला जाएगा। यही नहीं, मोदी ने एक हजार एक सौ ग्यारह रुपए भी दान पात्र में डाले। बंद लिफाफा डालने से लोगों में उत्सुकता बढ़ गई है, क्योंकि तब तक विधानसभा चुनाव काफी करीब आ चुके होंगे। छह माह बाद चुनाव से पहले खुलासा होगा। उस समय लिफाफा खुलेगा तब पता चलेगा कि मालासेरी के विकास को लेकर मोदी ने क्या खाका खींच रखा है। राजस्थान विधानसभा के बजट सत्र में मंगलवार को कार्यवाही सुबह ग्यारह बजे प्रश्नकाल के साथ शुरू हुई। गृह विभाग से जुड़े पहले ही सवाल पर भाजपा ने सरकार को घेरना चाहा। विधायक संदीप शर्मा ने प्रदेश में साइबर क्राइम के दर्ज प्रकरणों और इस पर नियंत्रण पाने के सरकारी प्रयासों के बारे में जानना चाहा। सवाल का जवाब गृह मंत्री मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की जगह कैबिनेट मंत्री शांति धारीवाल ने दिया। इससे पूर्व गृह मंत्री और नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया असंतुष्ट दिखे। इसके बाद दो पूर्व गृह मंत्रियों के बीच विषय को लेकर तीखी नोकझोंक भी हुई। संसद का बजट सत्र आज से शुरू हो गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पहली बार संसद के संयुक्त सत्र को संबोधित किया। राष्ट्रपति ने अपने एक घंटे दो मिनट के अभिभाषण में कहा कि भारत में मजबूत इच्छा शक्ति वाली सरकार है। उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक, आतंकवाद पर सख्ती, आर्टिकल 370 और तीन तलाक का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि हमें आत्मनिर्भर भारत बनाना है, जहां गरीबी ना हो और मध्यम वर्ग वैभव से युक्त हो। मुर्मू ने रेहड़ी वालों की बात कही तो 11 करोड़ छोटे किसानों की मदद के लिए सवा दो लाख करोड़ रुपए की सम्मान निधि का भी जिक्र किया। पिछले साल के मुकाबले इस बार सावे ज्यादा रहेंगे। सावे ज्यादा होने से मैरिज होम की बुकिंग पहले से ही हो चुकी है। ज्यादातर होटल रिजॉर्ट भी बुक हो चुके हैं। नए साल 2023 में सत्तावन सावे शुभ विवाह के होंगे। इनमें 10 अबू सावे भी शामिल हैं। मलमास की समाप्ति के बाद अलवर में विवाह कार्यक्रम शुरू हो चुके हैं। दुकानों पर 10 व 20 के नोटों की माला बिक्री के लिए सजी हुई है, जिसमें 10 के नए नोट लगे हुए हैं, लेकिन वर वधु पक्ष के लोगों को 10 के नोट नहीं मिलने पर परेशान होना पड़ रहा है। बारिश ओलावृष्टि के बाद राजस्थान में सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ से राजधानी जयपुर समेत अन्य जिलों में घना कोहरा की चादर छाने से कश्मीर सा नजारा देखने लायक रहा। शीतलहर के चलते जहां गलन कंपकपी रही, वहीं टोंक रोड, मानसरोवर, जेएलएन मार्ग, सांगानेर, सीकर रोड, सीतापुरा समेत अन्य प्रमुख जगहों पर घना कोहरा छाने से दृश्यता काफी कम रही। इस दौरान 50 मीटर से भी कम दृश्यता रही। इससे सुबह कामकाज पर जाने वाले लोगों की दिनचर्या काफी प्रभावित हुई। वहीं वाहनों की रफ्तार भी कम रही। मौसम का असर रेल और हवाई सेवाओं पर भी रहा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भीलवाड़ा दौरे के साथ राजस्थान में आगामी विधानसभा चुनाव 2023 के लिए बीजेपी का प्रचार शुरू समझा जा सकता है। पीएम मोदी की नसीहत के चलते कांग्रेस की सरकार बनने के बाद से ही पार्टी की गतिविधियों से दूर रहने वाली पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje का चेहरा पार्टी के पोस्टर पर दिखने लगा है। कांग्रेस में जहां ashokgehlot और सचिन पायलट गुट के बीच खींचतान है, वहीं बीजेपी में vasundhararaje और सतीश पूनिया गुट में आपसी खींचतान है। पार्टी के एक धड़े का मानना है कि vasundhararaje के अलावा कोई बड़ा चेहरा पार्टी के पास नहीं है। जयपुर में कई दिन तक आरसी की वोटिंग के बाद अब लोगों को लाइसेंस का इंतजार करना पड़ रहा है। जगतपुरा डीटीओ में लाइसेंस पर अधिकारी नहीं होने की वजह से लोगों के लाइसेंस नहीं बन रहे हैं। ये पद 16 दिन से खाली चल रहा है। इस वजह से करीब 2300 लोग लाइसेंस का इंतजार कर रहे हैं। इससे पहले इस पद पर डीटीओ सत्यप्रकाश शर्मा थे, लेकिन 13 जनवरी को तबादला सूची में इन्हें भरतपुर डीटीओ लगा दिया गया। अब लाइसेंस का काम एआरटीओ प्रकाश टहलियानी को भी दे रखा है, लेकिन वे पहले से जगतपुरा झालाना एआरटीओ और जगतपुरा में यात्री वाहन शाखा का काम देख रहे हैं। ऐसे में वे पूरा समय नहीं दे पाते। रणथंभौर में भले ही वन विभाग की ओर से वन्यजीवों की सुरक्षा के लिए 60 करोड़ की लागत का ई सर्विलांस सिस्टम लगाया गया हो और विभाग वन्यजीवों की सुरक्षा के कितने ही दावे कर रहा हो, लेकिन हकीकत इससे अलग है। आलम यह है कि रणथंभौर की खंडार व फलौदी रेंज अब शिकारियों का गढ़ बनती जा रही है। पिछले 5 सालों में बाघ से लेकर सांभर, चीतल, हिरन और जंगली वन्य जीवों के सबसे अधिक शिकार के मामले रणथंभौर की फलौदी व खंडार रेंज से ही सामने आए हैं। रणथंभौर में पूर्व में 26 बाघ बाघिनों के लापता होने का मामला विधानसभा तक पहुंच चुका है। दौसा के जिला कलेक्टर कमर चौधरी ने अध्यापक ग्रेड द्वितीय की परीक्षा संपन्न कराने में लापरवाही बरतने वाले व ड्यूटी पर उपस्थित नहीं होने वाले शिक्षकों के खिलाफ कार्यवाही नहीं करने पर जिला शिक्षा अधिकारी घनश्याम मीणा को नोटिस जारी करने के लिए नोडल अधिकारी को निर्देश दिए हैं। साथ ही सीडीईओ को निर्देश दिए कि परीक्षा ड्यूटी पर उपस्थित नहीं होने वाले 92 अध्यापकों के खिलाफ कार्यवाही कर अध्यापकों को चार्जशीट दी जाए। सोमवार को कलेक्ट्रेट सभागार में बैठक में जिला कलेक्टर ने कहा कि अधिकारी लंबित प्रकरणों के निस्तारण में किसी तरह की लापरवाही नहीं बरतें। इस दौरान उन्होंने विभागवार योजनाओं की समीक्षा की। 1 फरवरी का दिन खास रहने वाला है क्योंकि एक हरा धूमकेतु पृथ्वी के पास से गुजरेगा। ये धूमकेतु कुछ वक्त पहले ही खोजा गया था। इसे 1 फरवरी 2023 के दिन बाइनोकुलर या टेलीस्कोप के साथ ही नंगी आंखों से भी देखा जा सकेगा। ये हरा धूमकेतु सूरज का चक्कर 50,000 साल में पूरा करने वाला है। 12 जनवरी को ये सूरज के बहुत पास था और अब 1 फरवरी को पृथ्वी के पास से गुजरने वाला है। पिछली बार ये पृथ्वी के 4.2 करोड़ किलोमीटर आसमान से गुजरा था। वो वक्त पूरा पाषाण काल का था। राजसमंद जिले की कुंभलगढ़ टाइगर रिजर्व बनाने के लिए जोर शोर से तैयारियां शुरू हो गई है। यहां पर 2025 में टाइगर लाया जाना प्रस्तावित है।
गत वर्ष हुए प्रे बेस सर्वे के बाद से मामला ठंडे बस्ते में जाता दिखाई दे रहा है। सरकार की ओर से इसके लिए अलग से बजट आदि भी जारी नहीं किया गया है। कुंभलगढ़ नेशनल पार्क को एनसीटीए की टीम ने भी टाइगर के लिए मुफीद माना है। इसके बाद वन्य जीवों की वास्तविक स्थिति जानने के लिए प्रे बेस सर्वे कराया गया। इसके बाद से इस मामले में चुप्पी छाई है। पंजाब के बठिंडा में देर रात एक युवती ने बठिंडा चंडीगढ़ रोड पर हाई वोल्टेज ड्रामा किया। युवती अपने साथी के साथ फॉर्च्यूनर में जा रही थी। इतने में एक बस चालक सड़क पर बस लगाकर अकेला ही खड़ा था। वाहन साइड करने को लेकर बस चालक और कार चालक व्यक्ति की बहसबाजी हो गई। इससे सड़क पर वाहनों की लंबी कतारें लग गई। ट्रैफिक जाम होने के चलते किसी ने पुलिस को सूचित किया। गुस्साई महिला कार से उतरकर इंस्पेक्टर को गालियां देने लगी। इस पर पुलिस ने महिला की गाड़ी को घेर कर महिला फोर्स बुलाई। राजस्थान में खेतीबाड़ी को बढ़ावा देने के लिए अब भूमिहीन महिलाएं भी सशक्त हो सकेंगी। राज्य सरकार की कृषि संबल योजना में भूमिहीन महिला कृषि श्रमिकों को हस्तचालित कृषि यंत्र मिल सकेंगे। कृषि विभाग ने अनुदान देने की योजना शुरू की है। इसके तहत जिले में 4018 महिला श्रमिकों को इसका लाभ मिल सकेगा। इसके लिए दो करोड़ नब्बे हजार रुपए का बजट मिला है। इसके लिए कृषि विभाग ने कवायद शुरू कर दी है। योजना के तहत सवाई माधोपुर जिले में कृषि कार्यों में लगी चार हजार अठारह भूमिहीन महिला श्रमिकों को हस्तचालित कृषि यंत्रों की खरीद करने पर पाँच पाँच हजार रुपए का अनुदान मिलेगा। शिक्षा मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक देश में हायर एजुकेशन को लेकर लगातार छात्रों की रुचि बढ़ रही है। इसमें कुछ राज्यों ने बेहतर प्रदर्शन किया है, जिसमें राजस्थान शामिल है। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान बेहतर प्रदर्शन के कारण शीर्ष छह की श्रेणी में शामिल हो गए हैं। इतना ही नहीं, कॉलेजों और विश्वविद्यालयों की बात करें तो देश में सबसे अधिक बानवे विश्वविद्यालय राजस्थान में हैं। शिक्षा मंत्रालय की ओर से जारी अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण 2020-21 में ये खुलासा किया गया है। अजमेर की अलकनंदा कॉलोनी के सुने मकान में छह लाख की चांदी, जेवरात और तीस पैंतीस हजार रुपए की नकदी चोरी हो गई। परिवार शादी समारोह में शामिल होने के लिए जयपुर गया था। पीड़ित की शिकायत पर कृष्णगंज थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अलकनंदा कॉलोनी एमपीएस स्कूल के पीछे राती डांग अजमेर के कपिल माथुर ने रिपोर्ट देकर बताया कि 26 जनवरी को वैवाहिक समारोह में शामिल होने के लिए पूरे परिवार सहित जयपुर गए। इसके बाद उनतीस जनवरी को शाम छह बजे घर पर पहुंचे तो चोरी का पता लगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।